हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे SAINIK SAMACHAR चैनल में। दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे सभी पूर्व सैनिकों और pensioners के लिए दोस्तों आज के जो है तीन से चार इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में बात करेंगे, जहां पे दोस्तों JCOS ORS के लिए जो नए नियम लागू हो चुके हैं एक फरवरी से। दोस्तों जो पूर्व सैनिक और pensioner सेवेंटी इयर्स के अबोव हैं उनके लिए सरकार ने एक नया जो है मॉड्यूल जारी किया और एक नया वेलफेयर कार्यक्रम शुरू किया है, जिसके थ्रू जो है उनको जो है अलग सुविधाएं दी जाएंगी। हम बात करेंगे दोस्तों जो entry level pay का जो एरियर है वो पूर्व सैनिकों के जो है खाते में जो है फरवरी के महीने में क्रेडिट हो रहा है और entry level pay का जो एरियर है उस पर जो है बहुत सारे लोग जो कि अभी नहीं ले पा रहे थे वो लोग अब इसका बेनिफिट उठा पा रहे हैं। बात करेंगे दोस्तों हवलदार की जो पेंशन है वो अभी इस टाइम पे अगर हम जो लोग अभी लेटेस्ट <clears throat> रिटायर हो रहे हैं उनकी बेसिक पेंशन जो है चौबीस हज़ार चार सौ रुपये फिक्स हुई है। और इसके अलावा बात करेंगे हम लोग दोस्तों कुछ पूर्व सैनिकों के लिए जो जॉब है <clears throat> उससे रिलेटेड अपडेट के बारे में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं आज के इन सभी <clears throat> इम्पॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में। दोस्तों अगर चैनल पर आप पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं। दोस्तों पहला अपडेट की बात करेंगे दोस्तों, अभी जो नए ऑर्डर्स जारी किए गए हैं, जो नए नियम जारी किए गए हैं, उस हिसाब से दोस्तों जो पीसीडीए के सर्कुलर 568 है और एमएससीपी है, इन पर जो है बैंक और sparsh को क्लियर इंस्ट्रक्शंस दिया गया है कि जो लोग भी जो है इसके एलिजिबल हैं उनको जो है जो एमएससीपी हो गया और पीसीडीए सर्कुलर 568 का उसका टाइमली उनको जो है बेनिफिट दिया जाना चाहिए। और जितने भी केसेस सीपी ग्राम में आ रहे हैं, जो लोग भी सीपी ग्राम के थ्रू जो है अपना केस पुटअप कर रहे हैं, उन सबको जो है अगर वो जो पीसीडीए का सर्कुलर 568 के अकॉर्डिंग जो उनका एरियर नहीं मिला या एमएससीपी के थ्रू नहीं मिला तो वो दोस्तों उनको कंसिडर किया जा रहा है और ये फास्ट ट्रैक पे जो है सारे के सारे जो है केसेस को जो है हैंडल किया जा रहा है और जल्द से जल्द जो है इसको जो है उसके ऊपर जो है फैसला लिया जा रहा है। तो दोस्तों ये इसलिए कह रहे हैं हम लोग क्योंकि यही टाइम है, इस टाइम पे जो है ये पुराने सारी की सारी चीज़ें जो थी वो फंसी हुई थी, जो लोग नहीं कर पाए थे, और उसी का रीज़न है कि ये सारे के सारे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया बनाए गए हैं जहाँ पे आप इसका बेनिफिट उठा सकते हैं। बात करते हैं हम लोग दोस्तों दूसरे अपडेट की, जहाँ पे जो अभी आठवें वेतन आयोग को लेकर अभी राज्य सर्व सभा से क्लियर कट इंस्ट्रक्शंस आ गए हैं या क्लियर कट ये पता चल चुका है कि अब सरकार जो है आठवां वेतन आयोग नहीं लेके आ रही है, क्योंकि अभी तक जो है, जो एक क्वेश्चन आंसर सेशन हुआ था और जहाँ पे ये पूछा गया था कि सरकार का आठवें वेतन आयोग पर क्या प्रिपरेशन पे क्या जो है अपडेट है, तो वहाँ पे दोस्तों क्लियर कट कहा गया था कि <clears throat> सरकार इस मामले में कुछ भी नहीं कर रही है और अभी तक कोई प्रिपरेशन नहीं है। तो दोस्तों जो उम्मीदें थी सबकी, केंद्रीय कर्मचारियों की, रेलवे एम्प्लॉयज़ की, कि आठवां वेतन आयोग आने वाला है, तो अब वो लगभग ना के बराबर है, क्योंकि इस टाइम तक जो है ऑलरेडी प्रिपरेशन शुरू हो जानी चाहिए थी। बात करते हैं दोस्तों हम दूसरे नेक्स्ट अपडेट की, जहाँ पे स्पर्श ने जो है pensioners की प्रोटेक्शन के लिए, pensioners को सेव करने के लिए नियमों में बड़े बदलाव किए हैं। और सबसे पहला नियम दोस्तों यही है कि अभी जो एक नया मॉड्यूल बनाया गया है वो है आपका डबल पासवर्ड प्रोटेक्शन का, जहाँ पे आप जो है ना सिर्फ पासवर्ड डालना है जबकि आपको आपका मोबाइल पे ओटीपी आएगा, तो दो थ्रू दो मीडियम के थ्रू आपका जो है अकाउंट प्रोटेक्ट होगा। गलती से किसी का पासवर्ड आ भी जाए तो भी ओटीपी के लिए आपके मोबाइल पे ही जाएगा। अब वहाँ पे अगर मेजर चूक होती है कि उसके पास आपका पासवर्ड भी आ गया, आपका मोबाइल भी आ गया, तो ख़तरा है, लेकिन अल्टीमेटली ऐसा हो नहीं सकता कि दोनों चीज़ें एक साथ जो है किसी हैकर के पास जाए। इसके साथ ही साथ दोस्तों स्पर्श ने अपने आप को भी सेव करने के लिए क्लियर कट आपसे एक साइन करवाते हैं डॉक्यूमेंट, वो भी इलेक्ट्रॉनिक डॉक्यूमेंट होता है, जहाँ पे आपको ये जो अप्रूवल देना पड़ता है कि अगर आपके अकाउंट में कुछ भी होता है, अगर आपके अकाउंट में कुछ भी इस तरह का गतिविधि होती है जिसके थ्रू आपके अकाउंट में कोई डेटा लॉस होता है या आपके जो है कुछ अकाउंट से रिलेटेड, दोस्तों स्पर्श के थ्रू जो है आपको इसको आपको अप्रूव करना पड़ेगा। और इसका मतलब है दोस्तों कि चीज़ें थोड़ा मुश्किल होने वाली है, क्योंकि अब आपको अपने डेटा खुद वैलिडेट करना है, डेटा का प्रोटेक्शन भी आपके हाथ में है। अब एक इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, इसके थ्रू जो है आपको लॉगिन करना है, लेकिन अब यह है कि साथ साथ में जो हैकर्स है वो भी रेडी हो जाते हैं किस तरीके से आपके अकाउंट से इंफॉर्मेशन निकालना है, क्योंकि ये सब आपसे मॉनिटरी रिलेटेड इन्फॉर्मेशन भी है और बहुत सारी ऐसी इन्फॉर्मेशन है जिसको मैनिपुलेट किया जा सकता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट दोस्तों कि आप अपने अकाउंट को सेफ रखें, अकाउंट में किसी को शेयर ना करें, और सबसे बड़ी चीज़ है कि फ्रीक्वेंटली आप अपना पासवर्ड अपडेट करते रहें।
बात करते हैं दोस्तों आज के आखिरी अपडेट की, जहाँ पे entry level pay का एरिया दोस्तों, अगर आप सिपाही हैं और रिटायरमेंट तक आप सिपाही रहे हैं, अगर आप हवलदार हैं और रिटायरमेंट तक हवलदार हैं, उनके लिए जो 2006 की जो entry level pay का जो टेबल जारी किया गया था वो बहुत इंपॉर्टेंट टेबल है, क्योंकि उसी के थ्रू आपको entry level pay का एरियर मिलता है। आपको जो है उसके थ्रू अपना मैच करना है कि आपका जो पेंशन अभी फिक्स हुई है और एंट्री लेवल जो टेबल है उसमें क्या है, और उन दोनों के बीच में जो भी मिसमैच है उसके थ्रू आपने जो है अपना जो भी आपका एरियर बनता है उसके बाद से आपने अपना काम शुरू करना है। और आपने जो है इसको सीपी ग्राम के थ्रू रिकॉर्ड ऑफिस को आप लेटर लिख सकते हैं, क्योंकि दोस्तों फरवरी में भी बहुत सारे लोगों को जो है इसका जो है एरियर मिल रहा है। बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है सभी दोस्तों, जिन लोगों को जो है जो entry level pay के लिए एलिजिबल हैं जिनको नहीं मिला दोस्तों वो इसके थ्रू करा सकते हैं। दोस्तों इस महीने से जो है JCOS ORS के लिए एक और जो नया नियम आ चुका है, जिसमें कि उनको अब अपने आप को फिट रखना है। अगर वो फिट नहीं रखते तो उनके ऊपर एक्शन लिया जाएगा और ये सिर्फ और सिर्फ JCOS ORS के लिए इस महीने से ऑलरेडी लागू कर दिया गया है। अब बीपीटी होगी जो उसमें आपके साथ एक मेडिकल टीम भी रहेगी जो आपको चेक करेगी इन सब पैरामीटर्स के ऊपर, और अगर जो है आप स्क्रूटनी में आते हैं या आप एलिजिबल नहीं होते या कोई कोई भी प्रॉब्लम आती है तो उसके बाद से आपको कुछ टाइम दिया जाएगा, जिससे अगर आप ओबेसिटी ओबेसिटी या मोटापे की प्रॉब्लम है तो उससे निपटने के लिए तो उस पर्टिकुलर टाइम इंटरवल में आपने अपने आप को क्लियर करना है, और उसके बाद से दोस्तों आपको जो है कोई इशू नहीं होगा। लेकिन अगर आप नहीं कर पाते तो दोस्तों सख्त एक्शन भी लेने की बात की जा रही है। दोस्तों ये थे आज के इंपॉर्टेंट अपडेट सभी पूर्व सैनिकों के लिए, pensioners के लिए जो है, और जिसमें कि जो है कुछ नए नियम लागू हुए हैं pensioners के लिए, उसको ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। sparsh में दोस्तों बहुत सारे जो है अकाउंट से रिलेटेड अपडेट हुए हैं, उसको भी आप ज़रूर चेक करें। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.